एक बड़ी पुरानी कहावत है, करे प्रपंच और कहलावे पंच। यह कहावत उन लोगों के लिए है जो छल कपट से अपने आप को ऊंचा बनाकर रखने की कोशिश करते हैं। आखिरकार चीन के मन में किस चीज का भय समा गया है और भारत के किस रवैये से चीन अब डरने लगा है? तो वहीं दूसरी तरफ बड़े ही छिछोरेपन पर उतरा चीन, जिसके बाद Australia के प्रधानमंत्री ने जमकर लगाई लताड़। तो वहीं सबसे बड़ी खबर, अब भारत फंस गया है दो दोस्तों के बीच, एक तरफ है इजराइल और एक तरफ है पुराना दोस्त। आखिर इस धर्म संकट से कैसे निकलेगा भारत? ईरान ने मांगे हैं भारत से मदद, आखिर किसके खिलाफ? और यह मदद करके भारत इजराइल को अपना दुश्मन बना सकता है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। Australia के प्रति चीन का गुस्सा उस समय से दिख रहा है जिस समय महामारी के लिए Australia ने सीधे तौर पर चीन को जिम्मेदार बताया था। जब महामारी के प्रकोप का आभास दुनिया को हो रहा था, तब Australia उन चंद देशों में शामिल था जिसने निष्पक्ष जांच की मांग करी थी। लेकिन यही बात चीन को ठीक नहीं लगी थी और उसने उसी समय से Australia को डराना धमकाना शुरू कर दिया था। चूंकि चीन ने Australia में कई जगह निवेश किया, साथ ही रणनीतिक रूप से अहम एक एयरपोर्ट और समुद्री पोर्ट को अपने कंट्रोल में भी ले लिया था, इसलिए उसे लग रहा था कि वह कुछ भी करेगा और Australia कुछ नहीं बोलेगा और उसकी सहता जाएगा। लेकिन चीन ने भारत की भांति Australia के राष्ट्राध्यक्ष स्कॉट मॉरिसन को भी कम आंका और कम आंक कर बड़ी गलती कर दी। जब स्कॉट मॉरिसन ने चीनी गतिविधियों पर नजर डाली तभी वे समझ गए कि ईंट का जवाब पत्थर से देना पड़ेगा। ऐसे में चीन ने Australia के बार्ले एक्सपर्ट पर भारी भरकम जुर्माना थोपने की धमकी दी तो स्कॉट ने चीन के खिलाफ आधिकारिक तौर पर मोर्चा संभाल लिया। सबसे पहले तो Australia ने ऐसा कोई मौका नहीं छोड़ा जहां चीन की फजीहत कराई जाए। रक्षात्मक मोर्चे पर स्कॉट मॉरिसन ने भारत, जापान और अमेरिका के साथ अपनी साझेदारी को मजबूत बनाया और क्वाड समूह का दमदार सदस्य बन गया। खासकर भारत के साथ अपने संबंध को और भी मजबूत करने में स्कॉट मॉरिसन ने कोई कसर नहीं छोड़ी। और जब बात चीन की औकात बताने की हो तो दोनों देश अपने अपने में एकजुटता दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ते हैं। ऐसे में चीन ने अपनी छिछोरी हरकत दिखाते हुए ट्विटर पर एक एक ऐसा दांव चला जो न पूरी तरीके से फेल हुआ, बल्कि ऑस्ट्रेलियाई प्रशासन ने इसके लिए चीन को खरी कोटी सुनाते हुए चीनी प्रशासन से माफी मांगने तक को कह दिया।
रॉयटर्स में छपी एक रिपोर्ट के अनुसार चीनी प्रशासन के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने हाल ही में एक ट्वीट किया था, जिसमें एक अफगान लड़के को मारते हुए दिखाई दिए गए थे ऑस्ट्रेलियाई सैनिक। इस पर ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने कड़ी आपत्ति जताते हुए इस ट्वीट को ट्विटर से हटाने की मांग की थी। इससे प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन इस भ्रामक ट्वीट से इतने ज्यादा गुस्से में थे कि उन्होंने साफ-साफ कहा कि ये सरासर झूठ है और इसे किसी भी स्थिति में आप उचित नहीं ठहरा सकते। चीनी प्रशासन को इस पोस्ट पर शर्मानी चाहिए। स्कॉट मॉरिसन ने आगे कहा था कि दुनिया की नजरों में चीन का कद और उसका प्रभाव दोनों छोटा हो गया है। चीन की इस ओछी हरकत से बिना देर किए Australia से क्षमा मांगनी चाहिए चीन को। हालांकि चीन इस वक्त बावला बना हुआ घूम रहा है और उसकी वजह कहीं न कहीं भारत भी है। पिछले कुछ हफ्तों में भारत के टॉप अधिकारी Nepal और श्रीलंका के दौरे पर हैं। सीमा विवाद के बीच Nepal पहुंचे भारतीय सेना के chief general M M Naravane, Bharat के विदेश सचिव हर्ष श्रृंगला और रॉ चीफ सामंत गोयल के दौरे के बाद रक्षा मंत्री चीन के वेई फेंगे भी पहुंच गए। वहीं भारत के सुरक्षा सलाहकार अजित डोभाल इन दिनों तीन पक्षीय वार्ता के लिए श्रीलंका पहुंचे हैं। इन चीजों को चीन टकटकी निगाह से देख रहा है और उसका दावा है कि भारत चीन के साथ Nepal और श्रीलंका की बढ़ती नजदीकी से परेशान होकर एक्टिव हो गया है। चीन के प्रोपेगेंडा अखबार ग्लोबल टाइम्स ने लिखा है कि चीनी रक्षा मंत्री के Nepal दौरे के ऐलान के बाद से ही भारत में इस बात पर चर्चा शुरू हो गई है कि इसके मायने क्या है। चीन और Nepal के बीच सैन्य सहयोग को आम बताते हुए ग्लोबल टाइम्स ने लिखा कि इसके बावजूद इनके संबंधों को स्पॉटलाइट में रखा जाता है। वैसे आपको बता दें, भारत के सेना चीफ जनरल मनोज मुकुंद नरवणे तीन दिन के दौरे पर Nepal गए थे, जिसके बाद चीनी लोगों का यह कहना था कि Nepal में कुछ गड़बड़ झाला कर रहा है भारत, क्योंकि Nepal ज्यादातर हथियारों की डील भारत से करता है। वैसे ये देखकर अच्छा लग रहा है कि आजकल वही आरोप चीन लगा रहा है जो एक समय भारत लगाया करता था। चीन ने यही आरोप लगाया है कि भारत चीन के पड़ोसियों को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है, पड़ोसियों के साथ मिलकर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है चीन के ऊपर। जैसा कि एक समय चीन के बारे में कहा जाता था कि चीन ने स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स बनाकर भारत को घेरने की कोशिश करी थी, लेकिन आज समय बदल गया है, आज खुद चीन घिर रहा है। वहीं सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है ईरान से। इस वक्त ईरान में इजराइल और अमेरिका के द्वारा कथित तौर पर जो घटना की गई है साइंटिस्ट के साथ, उसे लेकर बवाल जारी है। लेकिन इन बवालों के बीच में ईरान को भारत से मदद चाहिए। आखिर किस तरह की मदद चाहिए? वैसे आपको बता दें, ईरान इस वक्त धीरे-धीरे अपने कई मुस्लिम देशों के साथ कटता जा रहा है। चीन के साथ उसकी नजदीकी उसे बाकी देशों के साथ दूर तो कर ही रही है, वहीं इजराइल और अमेरिका की नज़र में ईरान उनका सबसे बड़ा दुश्मन भी है और कहा तो यह भी जा रहा है कि उन मुख्य मुख्य लोगों को जिसे इजराइल और अमेरिका अपने लिए खतरा समझते हैं, ऊपर पहुंचाने का रास्ता ढूंढ लेते हैं। इस एक साल में तीन ऐसे महत्वपूर्ण शख्सों को निशाना बनाया गया इजराइल और अमेरिका के द्वारा। महामारी, अपनी गिरती हुई अर्थव्यवस्था और प्रतिबंधों से परेशान ईरान को अब भारत से मदद चाहिए। वास्तव में ईरान सिर्फ भारत ही नहीं, कई अंतर्राष्ट्रीय देशों से यह मदद मांग रहा है कि इस तरह की घटना पर वो देश खुलकर बोले। अब ऐसे मामले में जहां इजराइल और अमेरिका दोनों खड़े हैं, इस मुद्दे में भारत सहित अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कई देशों से मांग कर रहा है ईरान कि इस मुद्दे को गलत बताएं और इस मुद्दे के लिए मांग किया जाए कि अमेरिका और इजराइल ने ऐसा क्यों किया है और यह गलत है। एक तरह से देखें तो ईरान इस मामले को अंतर्राष्ट्रीय बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन सबसे बड़ी समस्या यह है कि इस मामले में कोई भी कुछ भी नहीं बोलने वाला है, क्योंकि खुद ईरान भी कई मुस्लिम देशों से दूर हो चुका है, ऐसे देश जो उसके साथ खड़े हो सकते थे। और दूसरी बड़ी बात यह है कि इस वक्त ईरान और इजराइल से कोई भी पंगे नहीं लेना चाहेगा और खासकर इजराइल तो भारत का काफ़ी पक्के वाला दोस्त है। ऐसे में भारत को इजराइल और ईरान में से किसी एक को चुनना हो तो जाहिर सी बात है भारत इजराइल को ही चुनेगा। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत इस मामले में कोई बयान देगा? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।